हेलो एवरीवन, मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल स्मार्ट सॉल्यूशन पर। आज हम देखो, कल हमने एक चैप्टर कंप्लीट कर लिया था, आज हम शुरू करेंगे PARTNERSHIP। PARTNERSHIP का मतलब क्या होता है? PARTNERSHIP का मतलब होता है साझेदारी। देखो, मान लो हमने कोई भी बिजनेस शुरू किया। अब बिजनेस जब भी शुरू होता है तो वो एक सिंगल इंसान नहीं करता, उसको एक ना एक अपने साथ क्या चाहिए, एक पार्टनर चाहिए। देखो, अगर वो सिंगल शुरू करेगा तो पैसा भी वही लगाएगा, जो प्रॉफिट लॉस होगा वो भी उसी का होगा, तो उसमें कोई साझेदारी नहीं होगी किसी की। लेकिन हमने पढ़ना ही PARTNERSHIP है, तो इसमें क्या होगा, दो इंसान होंगे, दो भी हो सकते हैं, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, जो कि पैसा इन्वेस्ट करेंगे किसी बिजनेस में, फिर उनकी उसमें साझेदारी होगी। जैसे कि मैंने माना कि कोई ये इंसान है एक, ठीक है, एक इंसान ये है और एक इंसान ये है, ठीक है, दोनों ने मिलके क्या किया, एक बिजनेस शुरू किया। ये हमारा हो गया बिजनेस, ठीक है, दोनों ने मिलकर एक बिजनेस शुरू किया, ठीक है। कोई भी आप बिजनेस लगा लो, कोई भी आप कंपनी लगा लो, या कोई भी स्टार्टअप जो है शुरू किया, ठीक है। देखो, सबसे पहला कंसेप्ट हम करेंगे सेम टाइम के लिए, ठीक है। सबसे पहला कंसेप्ट क्या करेंगे, सेम टाइम के लिए। देखो, मेरी बात ध्यान से सुनना। मैंने बोला कि ए ने क्या किया, ए ने हजार रुपए इन्वेस्ट किए, ठीक है। बी ने क्या किया, बी ने दो हजार रुपए इन्वेस्ट करे, ठीक है। देखो, मैंने क्या कहा कि हमारी साझेदारी या PARTNERSHIP तभी होगी जब एक बिजनेस को स्टार्ट करने में दो या दो से ज़्यादा बंदे यूज होंगे या वो खुद से उस चीज़ में इन्वेस्ट करें। जैसे ए ने इन्वेस्ट किया हजार रुपये, बी ने इन्वेस्ट किया उस, ये आप ए मान लो, ठीक है, इसको बी मान लो। ए ने हजार रुपये इन्वेस्ट किए, बी ने दो हजार रुपये इन्वेस्ट किए। तो मेरे कहने का मतलब ये है, अगर हमसे सेम टाइम की बात की जाएगी ना, तो जो भी हमारा प्रॉफिट होगा, क्या होगा, प्रॉफिट मतलब लाभ, जो भी हमारा लॉस होगा मतलब हानि, जो भी चीज होगी, या तो इसमें दो ही चीजें हो सकती है, या तो प्रॉफिट हो सकता है या लॉस हो सकता है, ठीक है। तो जो ये प्रॉफिट या लॉस होगा ना, ये किस रेशो में बटेगा, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि ये जो प्रॉफिट या लॉस होगा वो मेरे को ये बताओ कि किस रेशो में बटेगा। तो आप बोलोगे कि वो तो इन्वेस्टमेंट के रेशो में बटेगा। भाई जो इन्होंने इन्वेस्ट किया है उसी रेशो में तो बटेगा, क्योंकि सेम टाइम है, टाइम से टाइम कैंसिल हो जाएगा, तो ये इन्वेस्टमेंट के रेशो में बटेगा। जैसे कि हजार था, ठीक है, ये ए ने हजार किया, इसने दो हजार किया, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, एक रेशो दो, ठीक है, इसमें बटेगा। मैंने बोला कि इसने हजार इन्वेस्ट करे, इसने दो हजार इन्वेस्ट करे और इनको प्रॉफिट हुआ तीन हजार रुपये का, तो आप मेरे को ये बताओ कि ए को कितना प्रॉफिट हुआ और बी को कितना प्रॉफिट हुआ। तो देखो दो और एक तीन, तीन रेशो बराबर तीन हजार के, एक रेशो बराबर हजार के, इसको हजार रुपये का प्रॉफिट हुआ और इसको दो हजार रुपये का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। ये चीज है हमारी सिर्फ सेम टाइम के लिए। क्या है कि जो भी इनको प्रॉफिट होगा, जो भी लॉस होगा, वो क्या होगा, मतलब किस रेशो में बटेगा, वो हमारा बटेगा इन्वेस्टमेंट के रेशो में, जो इन्होंने इन्वेस्टमेंट की है उसके रेशो में बटेगा, ठीक है। आइए चीज समझ में, इससे हमें क्या पता चला कि जो प्रॉफिट होगा ना वो क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, इन्वेस्टमेंट के, या हम उसको बोल सकते हैं कैपिटल के, ठीक है। हिंदी में भी देख लो एक बार, जो ये लाभ होगा ना ये किसके प्रोपोर्शनल होगा, निवेश राशि के, निवेश राशि के, जो उसने राशि निवेश की है उसके इक्वल होगा, ठीक है। आइए चीज समझ में, ये होता है हमारा इक्वल टाइम के लिए, ठीक है। अब हम देखेंगे कंसेप्ट सेकंड, ठीक है। कंसेप्ट सेकंड क्या होता है, देखो कंसेप्ट सेकंड है टाइम डिफरेंट। देखो सेम का तो हमने देखा, सेम का मैंने आपको समझाया कि भाई जो चीज उसने निवेश की है ना, जितनी राशि उन्होंने लगाई है उसके रेशो में प्रॉफिट वो बांट लेंगे आपस में। लेकिन दूसरी चीज होती है टाइम डिफरेंस। टाइम डिफरेंस होता है। देखो मैंने अभी आपको एक फॉर्मूला बताया था, प्रॉफिट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इन्वेस्टमेंट के, ये चीज आपको याद रखनी है। प्रॉफिट क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इन्वेस्टमेंट के। लेकिन ये ना सही भी है एक तरीके से और गलत भी है, इसमें कुछ सही है कुछ गलत है। अब देखो सही और गलत क्या है, देखो अगर आपसे बोला जाए सेम टाइम, टाइम क्या है आपका सेम है, तो ये चीज बिल्कुल ठीक है कि भाई जो प्रॉफिट होगा वो इन्वेस्टमेंट के रेशो में बढ़ जाएगा। लेकिन अगर आपको बोल दे टाइम डिफरेंट है, भाई एक ने इतने साल के लिए लगाए, दूसरे ने इतने साल के लिए लगाए, अगर टाइम डिफरेंस आ जाए तो आप बोलोगे जो प्रॉफिट है ना वो किसके बराबर होगा, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम। देखो टाइम यहाँ पे भी मल्टीप्लाई कर सकते थे, लेकिन सेम टाइम होगा तो वो कैंसिल हो जाएगा, उसका कोई फायदा नहीं है। लेकिन डिफरेंट होगा तो जो प्रॉफिट है वो हमारा क्या हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम। ये चीज आई समझ में? देखो इसका एक एग्जाम्पल लेके बताता हूँ तब और अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो मैंने बोला ये ए है, ठीक है, ये बी है हमारा, ठीक है, ये क्या है, ए है और ये बी है। ये कोई आदमी ए है, ये बी है। इसने क्या किया, इसने दस हजार रुपये इन्वेस्ट किए, ठीक है, किसी बिजनेस में, और इसने क्या किया, इस भाई साहब ने तीस हजार रुपये इन्वेस्ट करे, ठीक है, इसने इन्वेस्ट करे पांच साल के लिए, ठीक है, लेकिन इनमें इसने इन्वेस्ट करे एक साल के लिए। मेरी बात आई समझ में? देखो ए जो है वो किसी बिजनेस में दस हजार रुपये लगाता है पांच साल के लिए, बी जो है किसी बिजनेस में तीस हजार रुपये लगाता है एक साल के लिए, ठीक है। अब देखो टाइम डिफरेंस है तो आप क्या करोगे, जो भी प्रॉफिट आएगा वो आप किस रेशो में बांटोगे। देखो इसने, इसने क्या किया, दस हजार रुपये लगाए, कितने साल के लिए, पांच साल के लिए, तो पांच से गुणा कर दूं तो सीधी सी बात है भाई, इसने तो पचास हजार रुपये इन्वेस्ट किए, दस दस हजार हर साल किए, तो इसने पचास साल पचास हजार रुपये इन्वेस्ट करे, और इसने तीस हजार केवल एक साल के लिए करे, तो एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आएगा तीस हजार, इसकी रेशो निकालेंगे तो ये आ जाएगी आपकी पांच रेशो तीन। तो जो आपका प्रॉफिट है ना वो किस में बटेगा, पांच रेशो तीन में बटेगा। आप ये नहीं कह सकते कि ये तो आपने ये बताया था कि ये जो इन्वेस्ट करेंगे उस रेशो में बट जाएगा, कभी यहाँ दस हजार लिख दो, यहाँ तीस हजार लिख दो, इसको कैंसिल करके एक रेशो तीन में बांट दो। नहीं भाई, ये गलत हो जाएगा। मैंने अभी आपको समझाया था कि अगर आपका टाइम सेम होगा ना तो वो कैंसिल हो जाएगा। देखो इसी को समझाता हूं मैं सेम टाइम में। उसने दस हजार रुपये लगाए, ठीक है, कितने साल के लिए, पांच साल के लिए। इसने कितने लगाए, तीस हजार रुपये लगाए, कितने साल के लिए, पांच साल के लिए। टाइम क्या आ गया आपका, सेम आ गया, ठीक है। अब अगर आप इसको सोल्व भी करते हो, ये तो हो जाएगा पचास हजार, ये हो जाएगा पंद्रह, इससे ये कैंसिल, पाँच दिए पंद्रह, तो एक रेशो तीन, और इसका भी एक रेशो तीन है, अपने आप सेम नहीं आ गया।
आया या नहीं? आप खुद से देखो कि अगर टाइम सेम होगा तो इस टाइम का कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, क्योंकि ये तो पाँच है, इसमें भी कैंसिल हो जाएगा खुद से। तो इसमें जो हमारा प्रॉफिट होगा ना, वो निवेश की गई राशि के रेशो पे डिपेंड होगा, उसमें बटेगा जो इन्वेस्ट किया उसमें। लेकिन अगर हमारा टाइम डिफरेंट होगा तो डिफरेंट होने से उसमें बहुत फर्क आएगा, इसलिए प्रॉफिट क्या होता है, टाइम इनटू इन्वेस्टमेंट माना जाता है। ठीक है, ये चीज क्लियर हुई अच्छे से। इसमें सिर्फ ये दो ही कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है, अगर ये चीज आपको समझ में आ गई तो आपका चैप्टर अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, अब इसका कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। देखो एक एग्जाम्पल लेते हैं आप, आप उसको एग्जाम्पल मान लो या केस फर्स्ट मान लो। ठीक है, क्या केस फर्स्ट या इसको एक एग्जाम्पल देखो। क्वेश्चन में बोला गया कि ए और बी ने, ठीक है, ए और बी हैं, इनका जो इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टमेंट का जो रेशियो है, जो निवेश का जो रेशियो है वो थ्री रेशियो टू है। ठीक है, देखो क्वेश्चन में बोला गया कि जो बी है उसने क्या किया, उसने व्यापार शुरू किया या आप बोल सकते हो प्रारंभ किया या स्टार्ट किया। ए ने क्या किया, व्यापार को शुरू किया और, और उसके तीन महीने, आफ्टर थ्री मंथ्स, तीन महीने बाद, after three months A join. ठीक है, क्वेश्चन समझ में आया। ए और बी का जो इन्वेस्टमेंट रेशियो है वो है थ्री रेशियो टू। बी ने व्यापार शुरू किया, मतलब स्टार्टिंग की बी ने, लेकिन उसके तीन महीने बाद ए ने उसे ज्वाइन कर लिया। ठीक है, at the end of year, end of year, at the end of year मतलब वर्ष के अंत में जो उनको प्रॉफिट हुआ ना वो हुआ चौंतीस सौ। प्रॉफिट जो हुआ at the end of year वो हुआ चौंतीस सौ। तो आप मेरे को ये बताओ कि ए को कितना प्रॉफिट हुआ और बी को कितना हुआ। ठीक है, क्वेश्चन एक बार फिर से ध्यान से देख लो। ए की जो निवेश राशि है, जो इन्वेस्टमेंट राशि है, उसका जो रेशियो है वो है थ्री रेशियो टू। ये बोलता है बी ने व्यापार शुरू किया, ठीक है, उसके तीन महीने बाद ए ने ज्वाइन कर लिया। देखो जैसा क्वेश्चन बोले सिर्फ वैसा करना है, ठीक है, जैसा क्वेश्चन बोले सिर्फ वैसा करना। देखो बी ने क्या किया था, शुरू किया था at the end of year, मतलब पूरे बारह महीने बी ने निवेश किया, इन्वेस्ट किया, ठीक है। ए जो है वो तीन महीने बाद आया तो उसने कितने महीने किया, नौ महीने किया, ठीक है, नौ तिया सत्ताईस, बारह दूनी चौबीस, ठीक है, तीन निम सत्ताईस और तीन अठे चौबीस, मतलब तीन से काट दो ना इसको, तीन निम सत्ताईस, तीन अठे चौबीस। अब नौ और आठ, आठ कितना हो गया, सत्रह, सत्रह बराबर दे दिया इसने चौंतीस सौ, एक बराबर देगा दो सौ के, ये कितना हो गया, नौ दूनी अठारह सौ और ये आठ दूनी सोलह सौ। ठीक है, तो ये आपका आंसर आ गया। आया ये क्वेश्चन समझ में? देखो आपको कुछ नहीं करना होता, जो क्वेश्चन बोलता जाए बिल्कुल एज इट इज उसको करते जाओ सोल्व। इसने बोला था ए और बी है, उन्होंने निवेश किया इस रेशो में थ्री रेशो टू में, बी ने व्यापार शुरू किया, बी ने बिजनेस शुरू किया, उसके तीन महीने बाद ए ने बी को ज्वाइन कर लिया और साल के अंत में इतना प्रॉफिट हुआ। अब सिंपल सी बात है, देखो बी ने शुरू किया तो साल के अंत में मतलब पूरे बारह महीने बी ने निवेश किया, लेकिन ए जो है तीन महीने बाद आया तो बारह में से तीन घटा देंगे नौ, ए ने किया नौ महीने, इसको आप सोल्व करके इक्वल रख दो, ये आपका क्वेश्चन सोल्व। अब एक अगला क्वेश्चन देख लेते हैं ऐसा ही। देखो ए है बी है, ठीक है, इसने पचास पाँच हजार रुपये लगाए और इसने तीन हजार रुपये। आप उसको इन्वेस्टमेंट भी बोल लो, आप उसको निवेश भी बोल लो, निवेश राशि कि उसने उतना निवेश किया है। ठीक है, देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ए ने क्या किया, व्यापार शुरू किया, मतलब ए ने स्टार्ट किया आपका बिजनेस। ठीक है, तीन महीने बाद, तीन महीने बाद after three months B join, B ने ज्वाइन कर लिया तीन महीने बाद। ठीक है, फिर क्या हुआ, ए और बी के बीच में क्या होगी, लड़ाई होगी। क्या होगी ए और बी के बीच में, इन दोनों के बीच में लड़ाई हो चुकी है। ठीक है, ए बोला कि अपनी ऐसी तैसी करा, मैं जा रहा हूं घर। ए ने व्यापार को क्या कर दिया, छोड़ दिया। ठीक है, देखो दोबारा से सुन लो, ए और बी, ए ने पांच हजार रुपये लगाए, बी ने तीन हजार रुपये लगाए। ठीक है, ए ने व्यापार शुरू किया, तीन महीने बाद बी ने ज्वाइन किया, तो बी के ज्वाइन करने के बाद इनके बीच में आपस में अनबन हो गई। ए बोला कि भाई मैं तो चला घर, अब वर्ष के अंत में प्रॉफिट का रेशो बताओ कि किस रेशो में बटेगा, ये तो भाग गया। तो हमें क्या बताना है, at the end of year, ठीक है, वर्ष के अंत में जो प्रॉफिट होगा, मान लो कुछ भी प्रॉफिट है, एक्स वाई जेड कुछ भी है, वो किस रेशो में बटेगा, आपको ये चीज बतानी है। तो देखो ए ने शुरू किया था, ए ने क्या किया था, शुरू किया था। सबसे पहले इसको रेशो में कन्वर्ट करो, ये आ गया आपका पांच रेशो तीन, ठीक है। ए ने शुरू किया, तीन महीने बाद बी ने ज्वाइन किया और बी के ज्वाइन करने के तीन महीने बाद इनकी लड़ाई हो गई। तो ए ने कितना करा, छह महीने करा। अब बी तीन महीने बाद आया था, लेकिन गया तो ए है, बी ने तो पूरा नौ महीने किया। तो पाँच छः तीस, नौ अठारह, नौ तीन सत्ताईस, तीन ढाई तीस, तीन तीन सत्ताईस। तो आपका जो टोटल प्रॉफिट होगा वो किस रेशो में बटेगा, दस रेशो नौ। अगर मैं मान लूँ टोटल प्रॉफिट हुआ मेरे को उन्नीस सौ, तो उन्नीस बराबर उन्नीस सौ, एक बराबर सौ, ये आपका हो गया हजार, ये आपका हो गया नब्बे, ठीक है। टोटल प्रॉफिट वो कुछ भी दे देगा आपको, बस ये चीज़ समझ में आनी चाहिए कंसेप्ट कि ये क्वेश्चन करना कैसे है। भाई जिसने जितने महीने इन्वेस्ट किया उसका उतने महीने से मल्टीप्लाई करके उसकी फाइनल रेशो निकाल लो और उसको प्रॉफिट के इक्वल पुट कर दो, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल और देख लो। देखो ये ए है, ये बी है। ए पंद्रह हजार रुपये इन्वेस्ट करता है, बी एक्स रुपये इन्वेस्ट करता है। ऐसा क्वेश्चन भी आता है क्वेश्चन में, मतलब पेपर में, फिर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसको करें कैसे। देखो ए ने पंद्रह हजार रुपये निवेश किए, बी ने एक्स रुपये निवेश किए, टाइम दे दिया ए ने नौ महीने के लिए और बी ने बारह महीने के लिए, मंथ लिख लो, ठीक है। ए ने नौ महीने, बी ने बारह महीने, ठीक है। और जो इनका प्रॉफिट का रेशो है ना, मतलब जो फाइनल रेशो है वो है नौ रेशो सोलह। आप मेरे को एक्स की वैल्यू बताओ। क्वेश्चन आया समझ में? देखो ए इन्वेस्ट करता है पंद्रह हजार रुपये, बी इन्वेस्ट करता है एक्स रुपये, इनका नौ महीने और बारह महीने, ठीक है। और ये इनका जो फाइनल रेशो है वो कितना है, नौ रेशो सोलह। देखो मैंने बताया था प्रिंसिपल क्या होता है, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम, ठीक है। इन्वेस्टमेंट क्या हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट हो जाएगा आपका प्रिंसिपल अपॉन टाइम, ठीक है। इन्वेस्टमेंट यही तो होगा प्रिंसिपल अपॉन टाइम। तो इसका प्रिंसिपल कितना है, प्रिंसिपल हो जाएगा आपका नौ, भाई ये तो नौ ही है, ये तो नौ ही है। अब ये देखो तीन तिया नौ और तीन चौक बारह, ये टाइम हो गया भाई। नौ प्रिंसिपल तीन महीने के लिए, तो ये क्या आ गया, तीन रेशो आ गया। अब देखो इन दोनों का मल्टीप्लाई करके ये निकालते हैं, इनका डिवाइड करेंगे तो यही आ गया, तीन रेशो बराबर आ गया पंद्रह हजार के, एक रेशो बराबर आ गया पांच हजार के। जब एक पांच हजार के है, यहाँ देखो सोलह अपॉन चार होगा तो चार चौक सोलह, मतलब यहाँ चार आना चाहिए, और चार गुणा पांच बीस हजार। आई ये चीज समझ में। ए ने कितने रुपए लगाए थे पंद्रह हजार, बी ने लगाए थे बीस हजार, इसने लगाए नौ महीने के लिए, इसने लगाए बारह महीने के लिए। फाइनल ये था, आपको ऐसे ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। मैंने आपको तीनों क्वेश्चन, तीनों एग्जाम्पल बहुत अच्छे से समझाए हैं, इनकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना, क्वेश्चन आपको आ जाएंगे। देखो अब एक कंसेप्ट और है, वो देखो। देखो कंसेप्ट क्या है कि ए है और बी है, इनके इन्वेस्टमेंट का रेशो है थ्री रेशो टू, इन्वेस्टमेंट या निवेश का रेशो है थ्री रेशो टू। देखो ए बी ने क्या किया, जो इनको टोटल प्रॉफिट मिला ना, जो इनको टोटल प्रॉफिट मिला उसका बीस परसेंट दान कर दिया। देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, इन्होंने निवेश किया तीन रेशो दो में, जो इनको टोटल प्रॉफिट मिला ना उसका बीस परसेंट इन्होंने दान कर दिया। अब मेरे को ये बताओ हमारे पास बचा कितना। देखो कोई भी चीज होती है वो होती है मेरी सौ परसेंट, ठीक है। अगर इन्होंने बीस परसेंट डोनेट कर दी, दान कर दी, तो इनके पास रिमेनिंग कितनी बची, अस्सी परसेंट। रिमेनिंग कितनी बची, अस्सी परसेंट। अब जो इनका प्रॉफिट जिस भी रेशो में बटेगा, जो प्रॉफिट होगा जिस भी रेशो में बटेगा वो इस अस्सी परसेंट में से बटेगा। कभी आप सौ परसेंट में से बांट दो, क्योंकि बीस परसेंट वो डोनेट कर चुके हैं तो हमें इस बीस परसेंट का कोई लेना देना नहीं है। जो भी प्रॉफिट होगा वो अस्सी परसेंट की उसमें होगा। आपको ये चीज समझा रहा था कि अगर क्वेश्चन में ऐसा दे दिया जाए, ऐसी स्टेटमेंट आ जाए कि भाई उन्होंने टोटल प्रॉफिट का इतना परसेंट दान कर दिया और उनको इतना इतना मिला, मतलब ए को इतना मिला, बी को इतना मिला, तो आप क्या करोगे, उन दोनों का सम इस अस्सी परसेंट के इक्वल मानोगे, ये नहीं कि सौ परसेंट के इक्वल मानोगे। जो उन्हें मिलेगा वो इस अस्सी परसेंट का मिलेगा, ठीक है। देखो एक आखिरी कंसेप्ट है, फिर कुछ क्वेश्चंस करेंगे इसके, फिर हमारा चैप्टर खत्म, ठीक है।
देखो लास्ट कंसेप्ट है इसका। देखो बिजनेस में दो चीजें होती हैं, एक होता है आपका एक्टिव पार्टनर, इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। एक होता है एक्टिव पार्टनर और एक होता है स्लीपिंग पार्टनर, सोया हुआ पार्टनर नहीं, एक होता है एक्टिव पार्टनर, एक होता है स्लीपिंग। देखो एक्टिव को बोलते हैं सक्रिय साझेदार और इसको बोलते हैं स्लीपिंग को अक्रिय साझेदार, ठीक है। सक्रिय, सक्रिय का मतलब क्या है, जो काम बढ़िया कर रहा है। अक्रिय क्या है, जिसको कोई मतलब नहीं, आराम से सो रहा है, बस पैसा दे दिया कि तू संभाल लेकिन मैं पैसा दूंगा, वो आराम से सो गया, वो होता है स्लीपिंग, ऐसे याद रखो, ठीक है। देखो एक्टिव पार्टनर का मतलब क्या है, ऐसा साझेदार होता है। एक्टिव पार्टनर क्या होता है, एक ऐसा साझेदार होता है जो बिजनेस को लीड करता है, ठीक है। पूरा व्यापार कौन संभालता है, एक्टिव पार्टनर संभालता है। इसमें यह नहीं होता कि भाई जो ज्यादा पैसे लगाएगा वो एक्टिव पार्टनर, जो कम पैसे लगाएगा वो स्लीपिंग पार्टनर, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। एक्टिव पार्टनर का मतलब होता है जो बिजनेस को लीड करेगा, पूरा का पूरा बिजनेस संभालेगा, वो होता है एक्टिव पार्टनर। और स्लीपिंग पार्टनर क्या होता है, स्लीपिंग पार्टनर क्या होता है, वो होता है सोना। स्लीपिंग मतलब सोना। इसने पैसे दे दिए कि भाई ये ले तू पैसे, अपना बिजनेस कैसे ही चला, कुछ भी कर, मेरे को बस किससे मतलब है, मेरे प्रॉफिट से मतलब है, मेरे को नहीं मतलब तू दिन रात काम कर, तू कुछ कर, इसको कोई मतलब नहीं है, इसको बस अपने प्रॉफिट से मतलब है कि मैंने तेरे को पैसे दिए हैं और तू मेरे को मेरा प्रॉफिट लाके देगा। ये होता है स्लीपिंग पार्टनर। आ गई बात समझ में। एक होता है एक्टिव पार्टनर, एक होता है स्लीपिंग पार्टनर। एक्टिव पार्टनर वो होता है जो बिजनेस को लीड करे, पूरे बिजनेस को संभाल के रखे, और स्लीपिंग पार्टनर वो होता है जिसने पैसे निवेश कर दिए, इन्वेस्ट कर दिए, उसको बस अपने प्रॉफिट से मतलब है, ठीक है। जैसे लेकिन इसमें ये नहीं होता कि भाई जो जितने ज़्यादा पैसे लगाएगा उसको ही ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, ये चीज़ नहीं होती इसमें, ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं कि ये ए है, ये बी है, इसने पाँच रेशो आठ में इन्वेस्ट किया, ठीक है। ए जो है एक्टिव है, ठीक है, बी जो है वो स्लीपिंग है। डील हुई इनके बीच में एक, इनके बीच में क्या हुई, एक डील हुई कि ए जो है वो एक्टिव पार्टनर रहेगा, वो लीड करेगा, ठीक है, और उसको टोटल प्रॉफिट का टोटल प्रॉफिट का पैंतीस परसेंट दिया जाएगा। ठीक है, मेरी बात ध्यान से सुनो। इसने बोला ए क्या है, एक्टिव पार्टनर है। ए क्या है, बिजनेस को लीड करेगा, चलाएगा। बी क्या है, वो सिर्फ पैसे निवेश कर रहा है, एक स्लीपिंग पार्टनर है, ऐसा अक्रिय साझेदार है। ठीक है, इसने बोला कि बिजनेस संभालने का इसको पैंतीस परसेंट दिया जाएगा, जो भी टोटल प्रॉफिट होगा वो पैंतीस परसेंट ए को दिया जाएगा, सिर्फ उसके एक्टिव पार्टनर बनने का। भाई अब कोई बंदा सारा दिन रात मेहनत करेगा तो वो प्रॉफिट तो लेगा ही उस चीज का। डील इनकी पहले ही होगी कि तेरे को इतना दिया जाएगा। अब मेरे को ये बताओ कि बी को और ए को प्रॉफिट मिलेगा कितने परसेंट में से। देखो इसने बोला कि भाई पैंतीस परसेंट तो डील हो चुकी है कि इसको मिलेगा ही मिलेगा। अब टोटल प्रॉफिट का बचा कितना, आपके पास पैंसठ परसेंट बचा। टोटल तो सौ परसेंट होता है, पैंतीस परसेंट ए ने ले लिया, पैंसठ बचा। अब ये पैंसठ इस रेशो में बटेगा, ठीक है, आठ और पाँच तेरह बराबर पैंसठ, एक बराबर पाँच, तो पाँच पाँच पच्चीस और आठ पंजे चालीस। ठीक है, अब देखो ध्यान से सुनो मेरी बात, इसको तो सिर्फ चालीस परसेंट मिला जो स्लीपिंग पार्टनर है जिसने पैसे लगाए, इसको पच्चीस परसेंट यहाँ मिला और पैंतीस इसका पहले ही फिक्स था, ये कितना हो जाएगा आपका साठ, तो इसको साठ परसेंट मिला। ठीक है, ये होता है एक्टिव पार्टनर और स्लीपिंग पार्टनर में डिफरेंस, या इसका क्वेश्चन इस तरीके से ही पूछा जाता है। आपको दो रेशो दे देगा कि इसको टोटल प्रॉफिट का इतना परसेंट मिलेगा, डील हो चुकी है इतना तो मिलेगा ही मिलेगा, उसके बाद जो प्रॉफिट होगा वो इस रेशो में बांट दो। ठीक है, आ गया कंसेप्ट समझ। देखो कंसेप्ट हमारे खत्म हो चुके हैं, अब कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। ठीक है, इसने बोला A started a business with rupees पंद्रह सौ and after six month B join the business with rupees हजार एट the end of year इतना। देखो ए और बी है, ए ने बिजनेस स्टार्ट किया पंद्रह सौ रुपये से, बी ने हजार रुपये लगाए। ठीक है, सिंपल सी बात है। आफ्टर सिक्स मंथ लगाए एट द एंड ऑफ, तो इसने पूरे बारह महीने और इसने छः मंथ बाद तो छः महीने। ठीक है, सोल्व कर लो, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, पाँच दूनी दस, पाँच दिए पंद्रह, बारह तिया छत्तीस और छः दूनी बारह, बारह कम बारह और छः बारह तिया छत्तीस, तीन रेशो एक आ गया। टोटल प्रॉफिट कितना हुआ छत्तीस सौ, तो चार बराबर आपका छत्तीस सौ है, एक बराबर आपका नौ सौ है। बी का शेयर बताना है, एक है, एक नौ सौ, एक का पूछता दोनों अठारह नौ तिया सत्ताईस सौ। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन है सिंपल सा। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन आता है पेपर में कि भाई ए ने बिजनेस स्टार्ट किया, बी कुछ टाइम बाद आया, या बी के कुछ टाइम आने के बाद इनकी लड़ाई हुई, फिर ए चला गया। सिर्फ यही क्वेश्चन बनते हैं PARTNERSHIP पे।
ठीक है, PARTNERSHIP के सारे कंसेप्ट मैंने अच्छे से समझा दिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो इस PARTNERSHIP के क्वेश्चंस हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस, वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दूंगा, आप वहाँ से उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। धन्यवाद।